फ्रेंड्स, मैं राहुल आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel life is inspire पे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए और एक कहानी लेकर आया हूं। कहानी का नाम है भगवान बुद्ध और बिलाल्पादक। तो दोस्तों, हम चलते हैं कहानी की तरफ, लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकॉन पर सिलेक्ट कीजिए, क्योंकि भगवान बुद्ध से जुड़ी ऐसी कहानियाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं। तो चलो चलते हैं दोस्तों कहानी की तरफ। नमो बुद्धाय।
बिलाल्पादक। किसी नगर में बिलाल्पादक नाम के एक धनिक रहता था। वह बहुत स्वार्थी था और सदाचार के कार्यों से कोसों दूर रहता था। उसका एक पड़ोसी निर्धन परंतु परोपकारी था। एक बार पड़ोसी ने भगवान बुद्ध और उनके शिष्यों को अपने घर भोजन के लिए आमंत्रित किया। पड़ोसी ने यह भी विचार किया कि इस महान अवसर पर अधिकाधिक लोगों को भोजन के लिए बुलाना चाहिए। ऐसे संकल्प के साथ पड़ोसी ने बड़े भोज की तैयारी करने के लिए नगर के सभी व्यक्तियों से दान की अपेक्षा की एवं उन्हें भोज के लिए आमंत्रित किया। पड़ोसी के बिलाल्पादक को भी न्योता दिया। भोज के एक दो दिन पहले पड़ोसियों ने चौर घूमकर दान एकत्र किया। जिसकी जैसी सामर्थ्य थी उसने उतना दान दिया। जब बिलाल्पादक ने पड़ोसियों को घर घर जाकर दान की याचना करते देखा तो मन ही मन सोचा, इस आदमी से खुद का पेट पालते तो बनता नहीं, फिर भी इसने इतने बड़े भिक्षु संघ और नागरिकों को भोजन के लिए आमंत्रित कर लिया। अब इसे घर घर जाकर भिक्षा मांगनी पड़ रही है। यह मेरे घर भी याचना करने आता होगा। जब पड़ोसी बिलाल्पादक के द्वार पर दान मांगने के लिए आया तो बिलाल्पादक ने उसे थोड़ा सा नमक, शहद और घी दे दिया। पड़ोसी ने प्रसन्नतापूर्वक बिलाल्पादक से दान ग्रहण किया, परंतु उस अन्य व्यक्तियों के दान में नहीं मिलाया, बल्कि अलग से रख दिया। बिलाल्पादक को यह देखकर बहुत अचरज हुआ कि उसका दान सभी के दानों से अलग क्यों रखा दिया गया। उसे यह लगा कि पड़ोसियों ने सभी लोगों के सामने उसे लज्जित करने के लिए ऐसा किया, ताकि सभी यह देख के इतने धनी व्यक्ति ने कितना तुच्छ दान दिया है। बिलाल्पादक ने अपने नौकर को पड़ोसियों के घर जाकर इस बात का पता लगाने के लिए कहा। नौकर ने लौटकर बिलाल्पादक को बताया कि पड़ोसियों ने बिलाल्पादक की दान सामग्री का थोड़ा थोड़ा सा लेकर चावल, सब्जी और खीर आदि में मिला दिया। यह जानकर भी बिलाल्पादक के मन में जिज्ञासा नहीं जिज्ञासा नहीं गई और वह उसे अभी भी पड़ोसियों की नीयत पर संदेह था। भोजन के दिन वह प्रात अपने वस्त्रों के भीतर एक कटार छुपाकर ले गया ताकि पड़ोसियों द्वारा लज्जित किए जाने पर वह उसे मार डाले। वहां जाने पर उसने पड़ोसियों को भगवान बुद्ध से ये कहते हुए सुना, भगवान, इस भोज के निमित्त जो भी द्रव्य संगठित किया गया है वह मैंने नगर के सभी निवासियों से दान में प्राप्त किया है। कम हो या अधिक, सभी ने पूर्ण श्रद्धा और उदारता से दान दिया है। अतः सभी के दान का मूल्य समान है। पड़ोसियों के यह शब्द सुनकर बिलाल्पादक को अपने विचारों की तुच्छता का बोध हुआ और अपने गलतियों के लिए सभी समक्ष पड़ोसियों से क्षमा मांगे। बिलाल्पादक ने पश्चाताप के शब्दों को सुनकर बुद्ध ने वहां उपस्थित समस्त व्यक्तियों से कहा, तुम्हारे द्वारा किया गया शुभ कर्म भले ही कितना ही छोटा हो, पर उसे तुच्छ मत जानो। छोटे छोटे शुभ कर्म एकत्र होकर भविष्य में विशाल रूप धारण कर लेते हैं।
तो दोस्तों, आपको हमारी कहानी कैसे लगी ये हमें comment में ज़रूर बताइए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकॉन पे सिलेक्ट कीजिए। Thank you.